narayan narayan. हमसे जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे YouTube channel को और बेल आइकन पर क्लिक करें। narayan narayan.
Narayan Narayan का उद्घोष जहाँ, राम राम मधुर धुन वहाँ।
छठी स्टोरी विजया लक्ष्मी के माध्यम से। श्रीमती विजया लक्ष्मी लिखती हैं कि हम चार भाई बहन, और जब हम बहुत छोटे थे हमारी दादी का नियम था सुबह हमें जल्दी उठाना, नहलाना, फिर प्रार्थना करवाना, उसके बाद ही हमें दूध और नाश्ता मिलता था। उसके पहले हमें दूध कुछ खाने नहीं मिलता था। और मेरी माँ की भी हिम्मत नहीं थी कि दादी को रोक दे। यदि किसी दिन हमने कह दिया कि बहुत भूख लगी है, पहले खाना दे दो, दादी से बात करो। सुबह प्रार्थना करना और रात को सोते वक्त डिनर किया, बिस्तर पर सोने जाते, दादी पीछे पीछे आती, सोने के पहले मैं बिस्तर पर बिठाती, हमसे प्रार्थना करवाती, उसके बाद ही हमें सोने मिलता। और हमें लिखती है विजयलक्ष्मी कि हमें प्रार्थनाओं का महत्व, उसकी ताकत की बाबत कुछ भी जानकारी नहीं थी और न ही इच्छा थी जानने की। वो तो दादी के कहे कहे हम प्रार्थना करते जाते। जो बचपन में जो आदत हमको पड़ गई प्रार्थना करने की, आगे लिखती विजयलक्ष्मी कि बचपन में जो हमें आदत पड़ गई प्रार्थना करने की, अब बड़े हुए तब भी वो आदत थी, पर फर्क ये आ गया कि बचपन में हम थोड़ी बड़ी प्रार्थना करते थे और अब जब उठते हैं सामने ढेर सारा काम दिखाई देता है, शॉर्ट में काम, शॉर्ट में प्रार्थना करते हैं, काम के लग जाते हैं। आगे लिखती हैं श्रीमती विजयलक्ष्मी कि पर मेरे जीवन में एक ऐसा प्रसंग घटा जिसने मुझे इन प्रार्थनाओं का महत्व और क्या लाभ है ये एहसास करवाया। लिखती है विजयलक्ष्मी कि एक दिन के बाद सुबह के तीन चार बजे थे, मेरा भाई शायद वॉशरूम के लिए उठा होगा, खड़ा हुआ, चक्कर खा के जमीन पर गिर पड़ा, बेहोश हो गया। उसके गिरने से जो शोर हुआ, मेरी भाभी उठ गई। भाभी ने जब भाई को जमीन पर बेहोश पड़े देखा, पानी लिया, छिड़का, पर उसमें फर्क नहीं आया, वो होश में नहीं आया। वो घबराई सी भागी भागी मेरे कमरे की ओर आई। मैं गहरी नींदों में थी, मुझे उठाया, मैं उठी, परिवार के बाकी सदस्यों को उठाया। पर संयोग ऐसा रहा कि जब तक हम उनके पास पहुंचे, भाई के कमरे में पहुंचे, ईश्वर की कृपा रही, वो उठकर बैठा हुआ था, उससे होश आ गया था और वो देख रहा था कि मैं बे-, बेहोश हुआ कैसे, मैं गिरा कैसे। हमने नीचे से उठाकर उसे पलंग पर बिठाया, कुछ गर्म पीने को दिया, थोड़ी देर बातें की। जब सब व्यवस्थित हो गया तो हम सारे के सारे अपने अपने कमरे में सोने के लिए चले गए।
दूसरे दिन की बात लिखती है विजयलक्ष्मी कि रात को जब हम सोने के लिए बिस्तर पर गए, जो सुबह जो घटना घटी थी अर्ली इन द मॉर्निंग, वही मेरे जेहन में घूम रही थी। मुझे उस रात देर तक नींद नहीं आई, लेकिन देर तक नींद ना आना मुझे कई बातों का एहसास करवा गया। मैं लेटे लेटे अपने भाई के स्वास्थ्य के लिए प्रार्थना कर रही थी और साथ ही साथ मेरे भीतर ये भाव भी आता जा रहा था कि हे ईश्वर, दोबारा उसके साथ ऐसा ना हो। और एक विचार मेरे भीतर आया कि यदि घर का एक सदस्य भी अस्वस्थ होता है तो सबकी नींद पर असर होता है, बाकी लोग भी शांति की नींद नहीं सो पाते। दूसरा भाव ये आया कि यदि हम पूरी रात चैन की नींद सोए हैं तो इसका अर्थ सिर्फ ये नहीं कि उसने हमें बढ़िया नींद उपहार स्वरूप दी है, बल्कि ये भी कि उसने हमारे परिवार के सदस्यों का ध्यान रखा है, उनकी सुरक्षा प्रदान की है। जब भी तो हम चैन की नींद सोए हैं, अन्यथा चैन की नींद कहाँ से सोते हैं। बहुत सुंदर प्रसंग लिखा विजय लक्ष्मी ने, सुनिए खाली ध्यान से। लिखती आगे कि बात सिर्फ यहाँ पर नहीं रुकती, यदि हमारे पड़ोसी को भी कोई परेशानी है तो उसका भी हमारी नींद पर असर होता है, हम निश्चिंत होकर नहीं सो पाते हैं। यदि किसी रिश्तेदार के यहाँ से कोई डिस्टर्ब करने वाला समाचार आ गया तो हमारी नींद पर असर। तो सोचिए, लिखती है विजयलक्ष्मी कि हमें चैन की नींद सुलाने के लिए उसे कितनों का ध्यान रखना पड़ता है, कितनों की सुरक्षा करनी पड़ती है। हमारे परिवार के सदस्यों की, हमारे नियर डियर की, हमारे रिश्तेदारों की, हमारे परिचितों की। तो रात भर जो मीठी नींद सोए हैं आप, वो नींद आपसे प्रार्थना करती है कि सुबह उठकर कम से कम उसका धन्यवाद तो करो। तुम्हें तुम्हें मीठी नींद सुनाने के लिए उसने कितनों का ध्यान रखा, कितनों की सुर, कितनों को सुरक्षा प्रदान की। और बहुत सुंदर प्रसंग की चर्चा करते हुए लिखती हैं विजयलक्ष्मी कि राजा द्रुपद अपनी बेटी द्रौपदी का विवाह करना चाहते थे और एक प्रतियोगिता रची, ऐलान कर दिया कि जो इस प्रतियोगिता में जीतेगा वही मेरी बेटी द्रौपदी का हाथ थामेगा। और बहुत सारे राजकुमार द्रौपदी का हाथ थामने तैयार बैठे थे। प्रतियोगिता क्या थी? ऊपर घूमती हुई लक्ष्मी मछली और नीचे जल में देखकर तीर चलाना था उसकी आंख में।
जिस दिन प्रतियोगिता थी उसके पहले दिन की बात, भगवान श्री कृष्ण अर्जुन से कह रहे थे कि जब प्रतियोगिता स्थल के निकट जाओगे ना, कदम धीरे धीरे आगे बढ़ाना और अपना पूरा ध्यान मछली की आंख पर ही रखना। अर्जुन पूरी बात सुने बिना भगवान श्री कृष्ण की झट बोल पड़ा कि भगवान सारा कुछ मैं ही करूंगा तो आप क्या करेंगे। भगवान श्री कृष्ण ने विनम्रता से उत्तर दिया, जो तू नहीं कर सकता। भगवान भगवान मैं क्या नहीं कर सकता? तुम पानी को स्थिर नहीं रख सकते। लिखती है विजयलक्ष्मी कि हमने अपने जीवन में कई चीजों को टेकन फॉर ग्रांटेड ले रखा है। हमें चैन की नींद सुनाने के लिए उसने भी तो पानी को थाम रखा है ना। तो क्या हमारा कर्तव्य नहीं बनता जो सुख सुविधाएं उसने दे रखी है उसका धन्यवाद प्रकट करें। आपसे अधिक नहीं होता। सारे दिन हमसे धन्यवाद या आभार नहीं होता, इट्स ओके, वो भी नहीं चाहता सारे दिन धन्यवाद करो। आप सुबह उठते हैं, नींद खुली, सिर्फ धन्यवाद के नारायण सुख की नींद सुलाई तूने, इतनी व्यवस्था की। कभी ये भाव आया क्या? हम, हमने तो जब वो आर्टिकल पढ़ा तो भीतर हलचल हो गई कि वाकई हमें सुख की नींद सुलाने के लिए कितनी व्यवस्था करनी पड़ती है, उसे कितनों का ध्यान रखना पड़ता है। सुबह उठकर धन्यवाद मीठी नींद सुलाने के लिए। दूसरा धन्यवाद एक नया दिन देने के लिए। हमें तो मिला है, कईयों को तो मिला ही नहीं है। रात को जो सोए सोए ही रह गए। धन्यवाद एक नया दिन देने के लिए। और साथ ही साथ उससे प्रार्थना कर दीजिए कि जो नया दिन तूने हमें दिया है, इतना शक्ति दे, इतना, इतनी शक्ति दे, इतना सामर्थ्य दे कि तेरे दिए कण कण क्षण क्षण का सदुपयोग कर सकूं, तेरे दिए कण कण क्षण क्षण का सदुपयोग कर सकूं।
और विश्वास कीजिए, जब आप ऐसा कहेंगे उससे, वो आपसे कहेगा कि जो दिन तुम मैंने तुझे दिया है वो तुझे कैसा चाहिए है। जैसे माँ अपने बच्चों से पूछती है, टिफ़िन दे रही हूँ, टिफ़िन में क्या क्या चाहिए है। और आपको सिर्फ कहना होता है बच्चे को, उसको थोड़ी पता है क्या क्या व्यवस्था करनी है। तो इतनी भर प्रार्थना, हे नारायण आपका धन्यवाद है, आप हर पल हर क्षण हमारे साथ हैं, इसलिए आज का दिन हमारे जीवन का सर्वोत्तम दिन है, सर्वश्रेष्ठ दिन है। प्यार, आदर, सम्मान, प्रशंसा, जैकपॉट से भरा, बस मोर देन सफिशिएंट। रात को सोते वक्त लंबी चौड़ी प्रार्थना आपसे होगी तो बढ़िया, पर दो पंक्तियां जरूर बोल के सोइए और विद इन सेवन डेज चमत्कार देख लीजिए। विद इन सेवन डेज, है ना। क्या पंक्तियां सुन तो लीजिए। हे नारायण आपका धन्यवाद है आज जीवन स्वस्थ रहने का वरदान देने के लिए, इसलिए हम पूर्ण रूप से स्वस्थ हैं, स्वस्थ हैं, स्वस्थ हैं। आपने ये तीन चार बार लाइन बोल दी, स्वस्थ इको, स्वस्थ हैं, स्वस्थ हैं, स्वस्थ हैं। ये यहाँ पर इको होगा, सबकॉन्शियस माइंड में जाएगा, वो वैसे केमिकल रिलीज करेगा कि आप स्वस्थ हैं, स्वस्थ हैं, स्वस्थ हैं। जब आप प्रार्थना करते हैं, हम ये भी नहीं कहते कि बहुत भाव से करें ना, रैंडमली कर लीजिए। हाँ, ऐसे में भी आपकी ऑरा के इर्द गिर्द एक सुरक्षा कवच तैयार हो जाता है जो आपको नकारात्मक तरंगों से बचाता है। तो सुबह और रात इतनी सी प्रार्थना, आप देखिए डे बाय डे आपकी ऑरा में क्या परिवर्तन आता जा रहा है। आप लोगों को एहसास हो रहा है क्या कि ऑरा मजबूत हो रही है? पक्का। आज का।